मैंने एक बार कहा कि ED है एग्जामिनेशन डेमोक्रेसी। मुझे खुशी है इस बात की कि आज मैं एक बघेला जी जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे, केंद्र में मंत्री रहे, उनके पारिवारिक कार्यक्रम में मुझे शामिल होने का मौका मिल रहा है। Gujarat कई बार और कई मौकों पर मैं आया हूं। Gujarat की धरती ने हमेशा संदेश दिया है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जिन्होंने जन्म लिया था यहाँ पर, और आज भी यमुना के किनारे लोग जाकर के सत्य अहिंसा के लिए संकल्प लेते हैं। और वहीं कृष्ण भगवान ने जन्म लिया था यमुना के किनारे और आखिरी सांस यहीं Gujarat में ली। ये जो रिश्ता है uttar pradesh से यमुना का, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी से और कृष्ण भगवान से, कि जहां राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने जन्म तो Gujarat में लिया था, लेकिन आज यमुना के किनारे उन्हें याद करते हैं लोग, संकल्प लेते हैं जाकर के। वहीं भगवान कृष्ण ने जहां जन्म लिया था यमुना के किनारे और उन्होंने आखिरी सांस ही Gujarat में ली थी। ये रिश्ता यमुना का और uttar pradesh वासियों का है। सत्य अहिंसा का नारा राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने दिया, उस रास्ते पे भारत चलाओ, भारत को आजादी मिली। आजादी के साथ साथ राजनीतिक लोगों ने अपने जीवन में उतारा सत्य अहिंसा और सत्याग्रह का रास्ता अपनाया। लेकिन जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार देश में आई और खासकर uttar pradesh में, भारतीय जनता पार्टी सत्य भूल चुकी है, वो सत्य के रास्ते पर नहीं है और अहिंसा का रास्ता बुलडोजर ने ले लिया। गांधी के देश में अहिंसा का रास्ता ही जिसका बुलडोजर ने ले लिया। और फिर ED, CBI, income tax. और Gujarat में अगर ये बात हम पूछें, Gujarat के लोग तो मैं जानता हूं और खासकर उद्योगपति यहाँ के कई बार मुझे मिले हैं, वो कहते हैं कि अगर इनकम टैक्स का छापा उन पे ना पड़े तो उन्हें बड़ा बुरा लगता है। तो Gujarat के लोग तो इस बात को जानते हैं। और इनकम टैक्स, ED, CBI, मैंने एक बार कहा कि ED है एग्जामिनेशन डेमोक्रेसी, आपको इस परीक्षा से गुजरना ही होगा। कम से कम BJP Congress के रास्ते चल रही है, इस देश में जो परंपरा Congress ने डाली थी उसी रास्ते पे भारतीय जनता पार्टी चल रही है। भारतीय जनता पार्टी कोई नया काम नहीं कर रही। ED, CBI, income tax से छापे मारना, और जो लोग छापा मारते हैं वही हश्र होगा जो Congress का हुआ है। अगर आज ये छापा मार रहे हैं तो कल BJP के भी नाम लेने वाले लोग नहीं बचेंगे।
लेकिन तेजस्वी यादव को जिस तरीके से आज सीबीआई ने समन्स दिया है उसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, सीबीआई, ED, इनकम टैक्स ये सब सरकार के इशारे पे काम करते हैं। इसीलिए मैंने कहा आप तो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पत्रकार हैं, ये BJP Congress के रास्ते है। Congress ने भी देश के बहुत सारे नेताओं पे ED, CBI, income tax समय समय पर मारे हैं। उसी रास्ते पर BJP है, तो BJP कौन सा नया काम कर रही है? अगर Congress आज जमीन पर पहुंच गई तो कल BJP जमीन पर पहुंचेगी।
आतिक अहमद भी Ahmedabad की साबरमती
देखिए, ये काम हमारे नहीं है, ये काम सरकार के हैं। सरकार मिली रहती है, कई बार सरकार मिली रहती है और सरकार ऐसे फैसले लेती है। और नॉमिनेशन जेल से हुआ, वो सरकार BJP की थी। Samajwadi Party जब बाई इलेक्शन लड़ रही थी मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री के खिलाफ, तो BJP के बड़े बड़े नेता उस जिनका नाम आपने लिया उनसे मिले हुए थे और उन्होंने ये दबाव बनाया था। बनारस में एसटीएफ से पकड़ करके उनके परिवार के लोगों पर ये दबाव बनाया कि आपको चुनाव लड़ना होगा। तो सोचो BJP का रास्ता क्या है कि अपराधियों को साथ रख करके कैसे समाजवादियों का नुकसान हो। हमने तो uttar pradesh में मांगा है कि टॉप 10 की सूची दे दो, टॉप 100 की सूची दे दो, कम से कम देश और uttar pradesh की जनता जान तो लेगी 10 टॉप माफिया कौन है। और सीबीआई, ED, इनकम टैक्स अगर लालू प्रसाद यादव जी के घर परिवार पे मारा है छापा, तेजस्वी पे छापा मारा है, ये पॉलिटिकल छापे हैं। आप किसी को पकड़ के कर दो। एक जमाना था एनडीडीबी पे छापा पड़ा था, कई चैनल हम जानते हैं uttar pradesh में उनके इनकम टैक्स से छापा पड़ा था। अगर आप गुणगान नहीं गाओगी तो आपके भी छापा पड़ जाएगा। इसमें नई बात क्या है?
उमेश पाल की हत्या को लेकर क्या कहेंगे? उमेश पाल की हत्या को लेकर क्या कहेंगे? क्योंकि अतीक अहमद तो Ahmedabad की जेल में बंद है।
नहीं मुझे ये बता दीजिए उमेश पाल किस पार्टी के सदस्य हैं, उसके बाद मैं जवाब दूंगा।
Samajwadi Party से उन्होंने इलेक्शन
नहीं, मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि जिनका आप नाम ले रहे हो वो किस पार्टी के सदस्य हैं। अगर ये नहीं जानती हो तो ये सवाल नहीं पूछना चाहिए मुझसे।
देश विदेश की ताज़ा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूज़ को सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन दबाना न भूलें।